कि अगर दोस्तों एक बर फिर से आपका हमारी चैनल जोहर जाखन टेक में बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों अगर आप सिच्छक बनना चाहते हैं तो आप लोगों के लिए बहुत ही बड़ी ख़बर आई है जहां दोस्तों हमारी जो सिच्छा मंत्री है हमारी जो सिच्छा मंत्री जगरनात महत्यों जी है उन्होंने कहा है कि 30,000 सिचोगों के नियुक्ति होगी वास्थानियों को अस्थानियों को प्रात्मित्ता मिलेगी मैं बताओ दोस्तो हमारी जो सिच्छा मंत्री है वह जमसेद पूर में लोगडान और दे के फीस मांगने वाले निजी स्कोलों पर कारवाई के लिए बात कर रहे थे इसी बीच सिच्छा मंत्री ने कहा कि 23,000 सिचोगों के नियुक्ति होगी वास्थानियों को मिलेगी प्रात्मित्ता देखे दोस्तों पूरा डेटल क्या है सिच्छा मंत्री ने कहा कि मेट्रिक वा इंटर की उत्तर पुस्तिकाओं का मुल्यांकर जल्द कायर सुरू होगा रिजल्ट समय पर जारी होगा वहीं सिच्छा मंत्री ने बिष्टूपूर इस्थित परिस्दन में पत्रकारों को बताया कि जल्द ही सरकारी स्कूल में 13,000 सिच्छों की रिक्ति रिक्त पदों को भरने की परक्रिया शुरू करेगी इसमें अधिक से अस्थानिय युवाओं को नौक है लेकिन अभी तक कुछ हुआ नहीं है ना नियमावली बनी है और नहीं दोस्तों यहां पर जो अस्थानिय निती लागू हुई है नहीं नियमावली जो लागू होने की है वह लागू हुई है तो दोस्तों ऐसे में देखते हैं कि कब यह बात सच होगी या सिर्फ बोलती ही रहेंगे यह तो आने वाला वाक्त ही बताएगा फिलाल दोस्तों मैं बता दू इन्होंने कहा है तो आगे क्या होता है कहने और करने में बहुत बड़ा फार्क है इस परकार के लेटेश न्यूज के लिए आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब करो और दोस्तों साथ जरूर से कर दीजेगा दूस्तों आज की विडियों बस इतना है मिलते हैं बड़ी नीज गजार तर तक लिए हंदर जोहार जार करने हैं